क्वेश्चन है upon exposure to UV radiation DNA stained with ethidium bromide will show. ठीक है, किस, कौन सा कलर आएगा? तो जब आप डीएनए आइसोलेशन वाली प्रोसेस पढ़ोगे जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में, तो वहाँ पर ये स्टेटमेंट आपको मिल जाएगा, ये पूरा इससे रिलेटेड। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हैं, ब्राइट येलो कलर बैंड आता है, या bright orange colour, या ब्राइट रेड कलर, या ब्राइट ब्लू कलर। तो सही आंसर यहाँ पर है bright orange colour. Ethidium bromide से जब हम कलर करते हैं और फिर यूवी रेडिएशन का एक्सपोजर देते हैं तो जो डीएनए के सेपरेटेड बैंड हैं, जो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस से सेपरेट हुए हैं, वो ब्राइट ऑरेंज कलर के बैंड देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number thirteen. In gene gun method, gene gun method को ध्यान रखिएगा, बायोलिस्टिक मेथड भी कहते हैं, use to introduce alien DNA, alien DNA का मतलब यहाँ foreign DNA, into host cell micro particles of, अब यहाँ पे जो माइक्रो पार्टिकल्स ऑफ कौन से मेटल यहाँ पे इस्तेमाल होते हैं, जो डीएनए होता है या जो हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट है उसके चारों तरफ कोटिंग कर दी जाती है, कवरिंग की जाती है ताकि डीएनए डैमेज ना करे during the gene transfer by the gene gun. Option दिया हुआ टंगस्टन और गोल्ड, सिल्वर, कॉपर, जिंक। तो सही आंसर यहाँ पर होगा टंगस्टन और गोल्ड। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को कि ये प्रिवेंट करता है डीएनए को डैमेज होने से लिए, राइट। कभी-कभी ये भी क्वेश्चन पूछ लेता है कि क्या जीन गन मेथड जो है कॉमनली किस तरह की सेल में इस्तेमाल होता है, तो वहाँ पे ऑप्शन ध्यान रखिएगा प्लांट सेल में। हालांकि एडवांस मेथड में एनिमल सेल्स और फंगल सेल में भी इस्तेमाल हो रहा है gene gun method for the gene transfer, लेकिन नॉर्मली प्लांट सेल में। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, कई सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया 2023 का, ये देखिए लाइन से तीन क्वेश्चन आ गए। Which of the following is not a cloning vector, इनमें से कौन क्लोनिंग वेक्टर नहीं है? P B R three hundred twenty two ये भी क्लोनिंग वेक्टर है। B S C bacterial artificial chromosome और ईस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम, आपने इन दोनों को पढ़ा होगा ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट में। These are the artificially constructed vector जिनका ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट में ह्यूमन जीन की क्लोनिंग करने में इस्तेमाल किया गया था, यैक का और बैक का। ऑप्शन बी जो है प्रोब दिया हुआ है, प्रोब is wrong answer, ये क्लोनिंग वेक्टर नहीं है। प्रोब जो होता है सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए या सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए होते हैं जो रेडियो एक्टिव लेबल्ड होते हैं और इनका इस्तेमाल होता है पर्टिकुलर जीन को डिटेक्ट करने के लिए, राइट। तो आ, यहाँ पे सही आ, जो आंसर है वो प्रोब है, probe is not the cloning vector. Next question पे आते हैं इसके बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है <clears throat> process of recombinant DNA technology से।
क्वेश्चन है कि main steps in the formation of recombinant DNA are given below, arrange these steps in a correct sequence. एक स्टेप पूरा दिया हुआ है आर डी एन ए टेक्नोलॉजी का, जिसको रिकॉम्बिनेशन डीएनए टेक्नोलॉजी हम लोग कहते हैं, और फिर ये कह रहे हैं कि इनके जो सारे स्टेप्स हैं इनको एक सही सीक्वेंस में लगाइए। अब देख लेते हैं कौन कौन से सीक्वेंस है। Insertion of recombinant DNA into host cell, तो ये तो पहला होगा नहीं। देखिए मैं सीधे आता, सबसे मेरे ख्याल से सबसे पहला होगा isolation of desired DNA fragment, ठीक है। तो उसके लिए हम करेंगे cutting of DNA at a specific location by restriction enzyme. Then क्या करेंगे हम, amplification of gene of interest using PCR, और फिर उसके बाद मेरे ख्याल से insertion of recombinant DNA into the host cell, right. तो इसका सही आंसर जो होगा मेरे ख्याल से ए वाला होगा कि आपको जो डिज़ायर्ड डीएनए फ्रैगमेंट आइसोलेट करना है उसको निकालने के लिए आप रिस्ट्रिक्शन एंजाइम का इस्तेमाल करोगे, फिर उसका एम्प्लीफिकेशन करोगे पीसीआर के थ्रू, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन के थ्रू, और फिर क्या कहते हैं उसको इंसर्ट करोगे होस्ट सेल के अंदर। तो फर्स्ट का, सॉरी फर्स्ट मैं बोल रहा हूँ, कौन सा क्वेश्चन है, 78 है। 78 का ये ए वाला आंसर राइट आंसर होगा। ओके, थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ कि आपको थोड़ा सा साफ साफ नज़र आए, थोड़ा धुंधला हो रहा है, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये भी 2023 का ही है। कई सारे क्वेश्चन हैं भाई Biotechnology से, मॉलिकुलर से भी कई सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, जेनेटिक्स से हैं। तो ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है Biotechnology वाला, जेनेटिक्स, ऑर्गेनिज्म पॉपुलेशन और Biotechnology के दोनों चैप्टर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आते हैं यहाँ से और ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। During the purification process for recombinant DNA technology, addition of chilled ethanol precipitate out histone, polysaccharide, RNA, DNA. Simple सा है कि यहाँ पे डीएनए को आइसोलेट करने के लिए प्रैक्टिकल में भी आपके है, क्लास ट्वेल्व में प्रैक्टिकल भी आपने किया होगा या जो लोग ट्वेल्थ में इस साल होंगे उन्होंने भी किया होगा कि डीएनए आइसोलेशन के लिए लास्ट में चिल्ड एथेनॉल एक साइड से डालते हैं टेस्ट ट्यूब में, तो डीएनए प्रेसिपिटेट आउट हो जाता है थ्रेड के फॉर्म में। तो सही आंसर यहाँ पे डी वाला होगा। ओके, तो मेरे ख्याल से इतने ही क्वेश्चन है प्रिंसिपल और प्रोसेसेस से। अब आ जाते हैं एप्लीकेशन वाले पे, Biotechnology का दूसरा पार्ट। देखिए एप्लीकेशन इन मेडिसिन से क्वेश्चन पूछा गया है Biotechnology में। Which one of the following techniques does not serve the purpose of early diagnosis of a disease for its early treatment. तो मॉलिकुलर डायग्नोसिस ऑफ डिजीज़ से ही क्वेश्चन है ये, जो टॉपिक एक्चुअल में है। ओके, चेंज करता हूँ पेज में, तो एक्चुअल क्वेश्चन पर आते हैं। तो कौन सा अर्ली डिटेक्शन के लिए नहीं इस्तेमाल होता है मेथड इसमें? अब ऑप्शन दिया हुआ polymerase chain reaction, ELISA enzyme linked immunosorbent assay, R D N A technology और सीरम एंड यूरिन एनालिसिस। तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी लास्ट वाला ऑप्शन है सीरम एंड यूरिन एनालिसिस। तो लास्ट डी ऑप्शन जो है वो सही आंसर है कि सीरम और यूरिन एनालिसिस जो होता है अर्ली डिजीज़ डायग्नोशन के लिए, पता करने के लिए, डायग्नोस करने के लिए नहीं होता है। एडवांस मेथड जो हमारे पास है, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन है, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे है, आरडीएनए टेक्नोलॉजी है, यूज़ ऑफ मॉलिक्यूलर प्रोब है, इनका इस्तेमाल किया जाता है क्विक यानी कि अर्ली और जल्दी डिटेक्शन के लिए। जैसे आरटीपीसीआर का इस्तेमाल हो रहा था कोरोना डिटेक्शन में, है ना। आरटी मतलब होता है रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन।